नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। मैं आप लोगों को बंगाल का ऐसा तांत्रिक जादू बताऊंगा जिसके द्वारा किसी भी इंसान को तोता बनाया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, आपको सुनकर हैरानी हो रही होगी कि मैं कैसी बहकी बहकी बातें कर रहा हूँ कि किसी भी इंसान को तोता कैसे बनाया जा सकता है। तो दोस्तों, मंत्र की ऐसी शक्ति होती है जो किसी भी मनुष्य को तोता बना सकता है। तो दोस्तों, आज मैं आपको इसी के बारे में जानकारी दूंगा। तंत्र मंत्र एक ऐसी विद्या है जिसके द्वारा वो भी किया जा सकता है जो असंभव होता है। तंत्र मंत्र विद्या का जो रहस्य है, जो दुनिया है, बहुत अनूठी, बहुत अलग और बहुत ही रहस्यमयी है। इसको समझ पाना हर किसी के बस की बात नहीं है, क्योंकि जहां पर लोगों की उम्मीदें टूट जाती हैं सामाजिक जीवन में, तो वो लोग जो है तंत्र की दुनिया में कदम रखते हैं जल्दी तरक्की पाने के लिए तथा तांत्रिक शक्तियों को अर्जित करने के लिए, जिससे वो अपने जीवन को सुखी बना सकें और सबसे अलग हो सकें। और कहीं-कहीं पर तो ऐसे ऐसे लोग हैं जो इन तांत्रिक शक्तियों का गलत यूज करते हैं, किसी को परेशान करने का, किसी के ऊपर कुछ जादू टोना करने का, यानी किसी को परेशान करने का उनका जो मनोरथ होता है वो बहुत बेकार होता है। लेकिन दोस्तों, यहाँ पर हम आपको बताएंगे तांत्रिक शक्ति के द्वारा किसी भी मनुष्य को तोता कैसे बनाएं। दोस्तों, यह एक ऐसी विद्या है जिसके बारे में किसी को नहीं पता। तो दोस्तों, आप सभी से अनुरोध है इस वीडियो को पूरा और आखिरी तक देखिएगा। अगर आप भी जानना चाहते हैं बंगाल के असली जादू के बारे में जिसके द्वारा तोता बनाया जाता है किसी भी इंसान को, अगर आप लोग इस प्रयोग को सीख गए तो दोस्तों आप किसी भी इंसान को तोता बना सकते हैं चुटकियों में, बस थोड़ी मेहनत करने की जरूरत है। ये सच है, क्योंकि दोस्तों जो तांत्रिक शक्ति होती है वास्तव में बहुत रहस्यमयी होती है। लेकिन क्या होता है ना कि तंत्र सार इतना आसान नहीं है। आजकल आपको बहुत सारे ढोंगी पखंडी बाबा मिल जाएंगे, बहुत सारे ढोंगी मौलाना, ढोंगी पादरी मिल जाएंगे जो अपने आप को जो है जादू का, तंत्र मंत्र का अपने आप को ज्ञाता समझते हैं, लेकिन उनको ज्ञान, ज्ञान नहीं होता है। और वो, वो ऐसे है ना कि मैं आपसे क्या बताऊं। तो दोस्तों, इसलिए मैं आपके लिए ऐसी विद्या लेकर के आया हूं जिसके द्वारा आप किसी भी मनुष्य को तोता बना सकते हैं। तो दोस्तों सुनिए ध्यान से। दोस्तों, यह जो मंत्र है जो मैं आपको देने जा रहा हूं, इससे पहले मैं आपको कुछ विशेष बातें बता देना चाहूंगा। ये सारी की सारी गुप्त विद्याएं आपको एकांत में करनी है, यानी ये, ये प्रयोग आपको एकांत में करनी है, किसी को बताना नहीं है।
और दोस्तों, बंगाल में आज भी यदि कोई भी कोई भी अगर मान लो पुरुष अच्छा होता है तो वहाँ की जो कन्याएं होती हैं उस पुरुष को जो है क्या करती हैं, तोते में तब्दील करके अपने पास रख लेती हैं और फिर जो है उसको अपना गुलाम बना लेती हैं। बंगाल में जादू का एक अनूठा संगम है और असम में भी यही चीज़ है। और साथ ही साथ दोस्तों, उत्तर प्रदेश तथा मध्य प्रदेश के कई क्षेत्रों में भी यह तंत्र विद्या बहुत हावी है। दोस्तों, भारतवर्ष हमेशा से ही तंत्र मंत्र की एक अनूठी रूपरेखा तय करते आया है। लेकिन दोस्तों, जो मैं अब मैं आपको बताने जा रहा हूं, इसको ध्यान से सुनिए और पूरा वीडियो को देखिए, तभी आपके समझ में आएगा और तभी आप इस प्रयोग को जान पाएंगे और आप भी इस प्रयोग को कर सकते हैं। आप दोस्तों किसी भी इंसान को तोता बना सकते हैं चुटकियों में। तो चलिए हम आपको इस विद्या के बारे में बताते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को भी सही प्रकार से दबा लीजिए, क्योंकि हम अपने चैनल के माध्यम से ऐसी ही रहस्यमयी तांत्रिक जानकारी लाते रहते हैं तथा कई प्रकार की तांत्रिक साधना लाते रहते हैं और कई प्रकार की रहस्यमयी ब्रह्मांड से जुड़ी समस्या के बारे में और ब्रह्मांड से ब्रह्मांड से जुड़े रहस्यों के बारे में जानकारी लाते हैं। साथ ही साथ सोना चांदी बनाने के भी प्रयोग लाते हैं। तो दोस्तों, हमारी वीडियो को भी लाइक करना मत भूलिएगा। चलिए हम आपको बताते हैं किसी भी इंसान को तोता कैसे बनाएं। आदमी को तोता बनाने का मंत्र बता रहा हूं, ध्यान से सुनिए। मंत्र है ओम आहत कलाकार हरा लाल पीला लाल चोंच बन जा फट फट स्वाहा। दोस्तों, यह मंत्र बहुत अद्भुत है, तांत्रिक मंत्र है और यह बंगाल का जादू है। मंत्र फिर से सुनिए, ओम आहतः कलाकार हरा लाल पीला लाल चोंच बंजा फट फट स्वाहा। इस मंत्र को आपको जाप करना है। कितने बार आपको इस मंत्र का जाप करना है दोस्तों? सवा लाख मंत्र आधी रात को आपको जप करना है। जी हाँ, जब सिद्ध हो जाए तब आप ही आप, जी हाँ, यानी आपको अपने आप ही आप किसी एक मनुष्य पर जांच करो, यानी खुद आपको किसी एक मनुष्य पर इस मंत्र को जाप कर, मतलब जांच करना है, परखना है। जांच करो, जब वह लाल पीला मनुष्य पड़ जाए तो जानो मंत्र सिद्ध हो गया। और कंवारी कन्या, यानी जो कोई कुंवारी कन्या हो उसके हाथ से एक डोरा कतवा लो, यानी डोरा बनवा लो और उसका एक गंडा, उसका एक गंडा बनवा लो। जानते हो ना, एकदम मतलब जो काला धागा होता है ना, उसको एक अद्भुत डिजाइन में बनवा लो काले धागों को, जिसको लोग आजकल पहनते हैं, और फिर जिस मनुष्य या औरत के गले में पहना दोगे वो फौरन तोता बन जाएगा। जी हाँ दोस्तों, फौरन। तो दोस्तों इसमें क्या करना है, आपको बड़े ही मन से करना है और बहुत आसान प्रयोग है, आप इसको कर सकते हो। दोस्तों इसमें पहले उनतीस रोज तक मंत्र को कंठ कर लें, यानी कि आपको सबसे पहले उनतीस रोज तक यानी उनतीस दिनों तक आपको इस मंत्र इस मंत्र को कंठस्थ करना है, यानी अच्छे से याद करना है, यानी स्मरण करना है। और आपको फिर स्त्री गमन, झूठ बोलना, नशा न, नशा, दारू पीना, चारपाई पर सोना, दूसरे का अन्न खाना, चोरी करना, दगाबाजी करना, जूता पहनना, सिर पर टोपी रखना, यह यह परहेज करना है। और इन सब चीज़ों से आपको दूर रहना है, गलत चीज़ों से दूर रहना है। और आपको दूध दूध चावल का पका हुआ घृत डालकर चौबीस रोज तक यानी चौबीस दिन तक आपको खाना है और खाट पर नहीं सोना है। और माला हरी रंग का हो, माला आपको हरी रंग का लेना, हरा माला लेना है और उसी पर सवा लाख मंत्र जप करना है। और जप जप पूरा होते ही, जी हाँ दोस्तों, उसी रात, और मंत्र मंत्र को दोस्तों पूरा होते ही सवा लाख मंत्र जब आपका पूरा हो जाएगा तब जो है आपको किसी मनुष्य के ऊपर इस मंत्र का प्रयोग करना है। जी हाँ, एक सौ आठ बार से लेकर के एक हज़ार आठ बार, समझ रहे हो मेरी बात, एक सौ आठ बार मंत्र से इस मंत्र को जो है लेकर के वो कता जो आपके पास धागा है उसको अभिमंत्रित करना है, जो आपने उस कुंवारी कन्या से बनवाया था, और जो किसी मनुष्य के ऊपर ऐसे जो है आपको करना है। तो दोस्तों मंत्र पढ़ते रहिए और उसके उसको जो है धागा पहना दीजिए। तो दोस्तों देखते ही देखते वो फौरन तोता बन जाएगा। जो मैंने जानकारी बताई ध्यान से वीडियो को सुनिएगा, तभी आपके समझ में आएगा और तभी आप हर किसी को आसानी से तोता बना सकते हो। दोस्तों यह बंगाल का प्रसिद्ध जादू है जो मैं मेरे जो कई दर्शक हैं उनके आग्रह पर मैं बना रहा हूं और मैं अपने चैनल के माध्यम से ऐसी ही विचित्र तांत्रिक अद्भुत रहस्यमय जानकारी लाता रहता हूं जो आपको एक तांत्रिक बनने में सहयोग करेगी। अगर आप लोग भी तांत्रिक बनना चाहते हैं, छोटी मोटी साधना करना चाहते हैं और आपको भी किसी भी इंसान को तोता बनाना सीखना है, तो दोस्तों इस प्रयोग को करके आजमा करके दोस्तों गारंटी के साथ आप किसी भी आदमी को तोता बना सकते हैं। जी हाँ, बहुत चमत्कारी मंत्र है, मैंने आपको मंत्र बता दिया है, मैं मंत्र भी दे दूंगा, ठीक है, और आपको वीडियो पे मिल जाएगा। तब तक के लिए नमस्कार, मिलते हैं अगली वीडियो में, ध्यान रखिए।